और दोस्तों हाँ, एक बात मैं बोलना चाहूँगा कि आने वाले समय में OTT platforms box office यानी सिनेमा हॉल थिएटर्स को खा जाएंगे। ये बात ध्यान होनी चाहिए, क्योंकि किसी के पास टाइम नहीं होगा कि लाइन में लगकर ऑनलाइन टिकट बुक करें, सिनेमा जाएं ढाई तीन घंटे देखने के लिए। यहाँ क्या होता है कि अगर आपको टाइम नहीं है तो आधी फ़िल्म आज देख लीजिए, आधी फ़िल्म कल देख लीजिए। जैसा कि मेरे पास टाइम नहीं था, आधी फ़िल्म मैंने कल देखी, आधी फ़िल्म आज देखी, तो फिर मैं सिनेमा क्यों जाऊंगा देखने के लिए। दोस्तों अभी सुबह के साढ़े सात बज रहे हैं और मैंने अभी अभी katthputli देखकर समाप्त की, जो कि रसानन की ऑफिशियल रीमेक है। अगर हम उससे तुलना करते हैं तो वो तो मास्टरपीस थी, सबको पता है, लेकिन हम बात करेंगे katthputli की। साइको थ्रिलर मूवी है। थ्रिलर मूवी में ये होता है कि हमें आ, स्टार्टिंग में आ, पता नहीं होता है कि क्या होने वाला है। जब वो सीन हो जाती है तब हमें पता चलता है कि अच्छा ये होना था। और रसानन में हमें ऐसा हर जगह पे एक्सपीरियंस होता है, लेकिन katthputli में ऐसा नहीं होता। लेकिन फिर भी ये आपके सब्सक्रिप्शन को पे कर देती है कि आपने सही चीज़ को देखने के लिए सब्सक्रिप्शन लिया है। जैसा कि मैं बताऊं, मैंने आज तक कभी भी किसी भी OTT प्लेटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया था। बस मैंने <clears throat> akshaykumar का फ़ैन होते हुए, या फिर बोल सकते हैं कि बहुत से लोगों को मैं देखता हूं कि वो यूट्यूब पे वीडियोस अपलोड करते हैं क्रिटिक्स के रूप में। मैं कोई बहुत बड़ा क्रिटिक्स नहीं हूं, पर उन लोगों को मैं क्रिटिसाइज़ करना चाहता हूं। उन लोगों के दिमाग में भूसा भर गया है कि बॉलीवुड ऐसा नहीं कर सकता, वैसा नहीं कर सकता। अरे तमाम ऐसी फिल्में हैं जो बॉलीवुड में बनती हैं और साउथ के लोग डब करते हैं और देखते हैं, और उसके बाद वो लोग रीमेक भी करते हैं, लेकिन हमें उनके बारे में नहीं पता होती है। बस हम लोगों के दिमाग में भूसा भर गया। अगर के जी एफ टू जैसी मूवी हमारे बॉलीवुड में बनी होती तो लोग बोलते अरे यार लॉजिकलेस है, लॉजिकलेस है इसमें का। अरे भाई कोई इतना बड़ा डॉन हो सकता है कि प्रधानमंत्री को भी चैलेंज कर सकता है, लेकिन क्या लॉजिक थी, लोगों ने खूब सराहा, क्योंकि भाई वो साउथ की मूवी थी। मैं भी साउथ का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, ऐसी बात नहीं है। मुझे एस रामचरण, महेश बाबू, ये सारे स्टार्स बहुत ज़्यादा पसंद है। पर जो सही है सही बोलो ना, चाहे वो बॉलीवुड हो और चाहे वो टॉलीवुड, कॉलीवुड यानी साउथ इंडस्ट्री हो, जो सही है उसे सही बोलो। अब जैसे कि हम बात कर रहे हैं रसानन की, रसानन एक मास्टरपीस थी, रहेगी बॉलीवुड या इंडियन सिनेमा के लिए। दोस्तों बात करें हम अगर katthputli की, तो रसानन से अगर हम तुलना करके देखते हैं तो हमें उतना मज़ा नहीं आता, लेकिन हम वो सारी चीज़ें भूल कर सिर्फ मूवी को देखते हैं एक क्रिटिक्स के रूप में, नहीं कि हमें क्या कमियां ढूंढनी है, किसने कैसी एक्टिंग की है, कैसा क्या है, डायरेक्शन कैसा है, स्क्रीन प्ले कैसा है, या रसानन के जैसी ये दिखने में मज़ा आता है इसको कि नहीं। तो वो सारी चीज़ें देखेंगे तो आपका दिमाग उधर रहेगा, आप तो इंजॉय ही नहीं कर पाओगे katthputli को। लेकिन अगर चुपचाप होकर आप शांति से देखते हो तो आपको ये मूवी डिसअपॉइंट नहीं करती है।
और आप देख सकते हो बेझिझक। बहुत से लोग बोलते हैं वन टाइम वॉच, अरे कौन ऐसे लोग हैं जो भाई दोबारा जाते हैं सिनेमा में मूवी देखने के लिए और जाते हैं तो उतना एंजॉय कर पाता है, अरे कोई नहीं कर पाता, बस बोलते हैं one time one time one time करके रखते हैं ये हेटर्स बॉलीवुड के। दोस्तों मैं बता दूं, मैं क्लियर करना चाहता हूं कि मैंने आज तक कभी भी OTT प्लेटफॉर्म, किसी भी OTT प्लेटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया था, लेकिन मुझे रसानन देखने में बहुत ज़्यादा मज़ा आया था। तो इस वजह से मैंने सोचा कि अक्षय और उनकी टीम ने ट्राई किया है कि उसी चीज़ को फिर से दोहराया जाए, तो मैंने सोचा क्यों ना देखा जाए। तो कल शाम को 10 बजे मैंने Hotstar, Disney plus Hotstar का सब्सक्रिप्शन लिया। थोड़ी फिल्म कल देखी, मज़ा आया मुझे। वैसे मेरे यहाँ से सिनेमा भी दूर है, मैं कभी जाता नहीं। दो बार मैंने देखी, एक के जी एफ टू और उसके बाद एक कमांडो थ्री देखी थी। हालांकि उस टाइम पे मुझ मैं शहर गया गया था लखनऊ, और फिर उसके कान उसके बाद कानपुर। तो उधर मेरा मैं एक बार मैं कैमरा लेने गया था, एक बार बाइक लेने गया था। तो उधर मूवी अलग ही थी, तो हमने सोचा चलो देख लेते हैं, कभी सिनेमा नहीं देखी। लेकिन आज मैंने घर पर अपनी सिनेमा देखी तो मुझे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। नींद लगने लगी थी मुझे आ, रात को देखते देखते, तो मैंने सुबह उसे कंप्लीट किया और फिर उसके बाद मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो देखते हैं कि जो है इसका परफॉर्मेंस कैसा रहता है, व्यूज़ कैसे आते हैं। जैसे कि लक्ष्मी बॉम्ब जो थी, लक्ष्मी, वो डिज्नी प्लस हॉट स्टार के लिए पहले वीकेंड में सबसे ज़्यादा व्यू लाने वाली मूवी थी। और अतरंगी रे, akshaykumar की जो दूसरी मूवी थी OTT पर डायरेक्ट डायरेक्ट रिलीज हुई थी, वो भी डिज्नी प्लस हॉट स्टार के लिए दूसरी सबसे बड़ी हिट मूवी थी। तो इसको देखना क्या है, हम लोग हिट कर पाते हैं या नहीं, क्योंकि मैं एज ए फ़ैन बोल रहा हूँ akshaykumar का। आ, ये मूवी अच्छी है और क्रिटिक्स के रूप में आप देखेंगे तो आपके दिमाग में कचरा भरा रहेगा, आप उसको एंजॉय नहीं कर पाओगे। आप किसी मैं मैं आज क्रिटिक्स के नज़रिए से देख रहा था katthputli को, तो मुझे उतना मज़ा नहीं आया, खासकर शाम को। लेकिन जब मॉर्निंग में एज ए ऑडियंस देखा तो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। तो मैं सोचता हूँ कि कैसे क्रिटिक्स लोग मूवी को एंजॉय करते होंगे, मुझे लगता है वो बिल्कुल नहीं कर पाते होंगे, बस उनमें कमियाँ ढूंढने में ही वो परेशान रहते हैं। अरे इसने ऐसा काम नहीं किया, एक्टिंग यहाँ पर अच्छी नहीं, डायरेक्शन नहीं अच्छा, स्क्रीन प्ले अच्छा नहीं है, स्टोरी कैसी है, ये है वो है, काफ़ी लेंदी है। अरे भाई सब इंटरेस्टिंग बनाने के लिए ही काम करते हैं, हमें इंटरटेन करने के लिए। तो क्या है, बकवास करते रहते हो। बस दोस्तों यही थोड़ी बहुत जो हमने एक्सपीरियंस किया katthputli देखकर, यही मैं आप लोगों के साथ साझा करना चाहता हूँ। और ऐसे ही बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के लिए और या फिर मेरे पर्सनल ओपिनियन को जानने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.